नमस्ते बच्चों आज मैं आपको एक नया पाट ले के आई हूँ ओ है समझदार राजू राजू कक्षाचार में फड़ता था वह बड़ा समझदार और बहादूर बच्चा था उसके केट के पास से रेल की पटरी गुजरती थी एक दिन वह अपने केट से गर लवट रहा था तबी उसकी नसर एक टूटी हुई रेल की पटरी पर पड़ी राजू गब्रा गया और इदर उदर देखने लगा ताकि वह किसी को इसके विशय में बता सके लेकर उसे आसपास कोई वेक्ती नहीं दिकाई दिया तबी उसे दूर से आती रेल गाडी दिकाई दी वह चिंता में पट गया अगर वह गाडी रोकी नहीं गई तो अनेक लोगों की जाने चली जायेगी गाडी दीरे दीरे उसी ओर बढ़ती चली आ रही थी अचानक उसको एक उपाय सुजान उसने जिल्डी से अपनी लाल कमीज उतारी और उसे एक डंडे से बाद कर रेल गाडी की तरफ जोर जोर से लहराने लगा रेल गाडी के ड्राइवर ने उसे लाल कपडा लहराते हुए देख लिया उसे किसी अंजान कत्रे का अहसास हो गया और गाडी रोक दी अचानक गाडी रुकने से रेल गाडी के यात्री इदर उदर देखने लगे फिर जब उनको पता चला कि एक बच्चे की सूज भूज से उनकी जान संकट में आने से बच्ची है तो सबी उसे शाबाशी देने लगे बाड में गणतंत्र दिवस के अवसर पर उस बच्चे को बहाद दूरी के लिए स्कूर के ट्रताना अचार्य द्वारा उरसकर दिया गया यस पाड के द्वारा हमें मुशीबतों के समय घबराना नहीं चाहिए आव हिम मच्चे काम लेना चाहिए गाशी मिलते हैं अग्या